नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग UPPCS prelims 2023 के लिए Current affairs top 50 संभावित प्रश्नों को हल करेंगे। ये आपके परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो कि UPPCS का एग्ज़ाम 14 मई 2023 को परीक्षा संभावित है और अन्य स्टेट के एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिनमें Current affairs के प्रश्न पूछे जाते हैं। और आपको पिछले जो वीडियो में जैसे कि केंद्रीय बजट, उत्तर प्रदेश बजट, आर्थिक समीक्षा, इन सभी जो है प्रश्नों को कवर करा दिया गया है। तो जो लोग नहीं देखे आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, Current affairs वाले सेक्शन में आपको पूरा वीडियो वहाँ पे मिल जाएगा। साथ में जीएस का प्रैक्टिस सेट और यूपी स्पेशल जीएस का भी वीडियो अपलोड किया गया है, तो आप पीसीएस एग्जाम के लिए उसे भी देख सकते हैं। काफ़ी जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं सब। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन यहाँ पे मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं आज का जो प्रश्न है। पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा कि महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। यहाँ पे चार कथन दिया गया है, इसमें से आपको बताना है कि महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 के संबंध में सही कथन कौन सा है। तो पहला है, इसका आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया गया है। तो महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? दक्षिण अफ्रीका में ही किया गया है, बिल्कुल सही है, पहला तो सही है। ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका को हराकर यह खिताब जीता है। तो महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो जीता है जिस टीम ने, ऑस्ट्रेलिया ने जीता है और ये दक्षिण अफ्रीका को हराकर इसने जीता है, तो दूसरा भी सही है। सी ऑप्शन है कि 2024 टी ट्वेंटी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप की मेज़बानी बांग्लादेश को मिली है, तो ये भी आपका सही है। 2024 में महिला टी ट्वेंटी जो विश्व कप होगा वह मेज़बानी किसके द्वारा किया जाएगा? तो बांग्लादेश के द्वारा। तो यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी सही हैं। अगला क्वेश्चन है, 28 फरवरी 2023 को विज्ञान दिवस मनाया गया, इसका थीम क्या है? तो आपको पता होगा कि विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष 28 फरवरी को विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार का थीम क्या है यही पूछा गया है। तो थीम है वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। बी ऑप्शन सही हुआ, काफ़ी महत्वपूर्ण है। विज्ञान दिवस का थीम क्या है? तो वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान इस बार का थीम यानी कि विषय रहा है। तीसरा प्रश्न देखते हैं, फीफा फुटबॉल अवार्ड्स 2022 में किस खिलाड़ी ने सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर का पुरस्कार जीता है? तो लियोनेल मेसी ने जीता यह पुरस्कार, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये भी पूछा जा सकता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। और अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में हुए नियुक्तियों में कौन सुमेलित है? तो यहाँ पे पहला दिया गया ओ वान थुओंग, ये वियतनाम के राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं, बिल्कुल सही है यहाँ पे। राजीव सिंह रघुवंशी ये भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल यानी कि डीसीजीआई नियुक्त किए गए हैं, ये भी सही है। और एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह वायुसेना के उप प्रमुख नियुक्त हुए हैं। तो यहाँ पे तीनों ही सही है, डी ऑप्शन सही होगा, इनमें से सभी सुमेलित है।
पांचवा प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो शिवमोगा हवाई अड्डा पूछा जा सकता है या किस राज्य में है, तो कर्नाटक राज्य में है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा और इसके उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। हाल ही में वर्ष 2023 के मार्कोनी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो मार्कोनी पुरस्कार से हरि बालकृष्णन को सम्मानित किया गया। यहाँ पे ये विकल्प बिल्कुल सही होगा। और भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य में चौदहवें राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का उद्घाटन किया है? तो यह उद्घाटन किया गया है राजस्थान के बीकानेर में। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और जकार्ता इंडोनेशिया में डॉक करने वाली पहली भारतीय पनडुब्बी कौन सी है? तो यह पनडुब्बी है आईएनएस सिंधु केसरी। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। यह इंडोनेशिया के जकार्ता में डॉक करने वाली पहली भारतीय पनडुब्बी है आईएनएस सिंधु केसरी, नाम याद रखिएगा। और भारतीय सेना ने पहली मध्यम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली missile M R S A M regiment को खड़ा किया है। इस रेजिमेंट को प्रदान किए गए M R S A M का क्या नाम है? तो इसका नाम पूछा गया है, अभ्र इसका नाम है। डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और महाराष्ट्र के किस शहर का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी नगर कर दिया गया है? तो औरंगाबाद का नाम बदल करके छत्रपति संभाजी नगर कर दिया गया। यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा। और किस शहर ने एशिया के सबसे बड़े life sciences and health care convention Bio Asia के बीसवें संस्करण की मेजबानी की है? तो ये हैदराबाद के द्वारा मेजबानी किया गया है। यहाँ पे सी विकल्प बिल्कुल सही होगा। और हिमालयन बर्ड काउंट सर्वे के अनुसार किस राज्य में पक्षियों के प्रजातियों की सर्वाधिक संख्या यानी कि दो सौ चौरानवे प्रजातियां दर्ज की गई हैं? तो ये उत्तराखंड में दर्ज किया गया है। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। किसके द्वारा सर्वे किया गया? तो ये हिमालयन बर्ड काउंट के द्वारा सर्वे किया गया, जिसमें उत्तराखंड राज्य में पक्षियों के प्रजातियों की सर्वाधिक संख्या दर्ज की गई, यानी कि उत्तराखंड में दो सौ चौरानवे पक्षियों की प्रजातियां हैं। और एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग एट अभ्यास में भाग लेने के लिए भारतीय वायुसेना की टुकड़ी किस देश पहुंची? तो यह यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में। यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। किस फिल्म ने छठवें Hollywood Critics Association Film Awards में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फिल्म का पुरस्कार जीता है?
तो यह जीता है फिल्म आर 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 ने। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और जो ऑस्कर इस बार का दिया गया पंचानवा ऑस्कर पुरस्कार, जिसमें जो है ओरिजिनल सॉन्ग के लिए जो है नाटू नाटू को दिया गया था इस बार का ऑस्कर, जो कि इसी फिल्म का गीत है वो भी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सात वर्षीय प्रिंस जिग्मे नामग्याल वांगचुक किस देश के पहले डिजिटल नागरिक बने हैं? तो ये भूटान के पहले डिजिटल नागरिक बने हैं। इनका उम्र है सात वर्ष। इनका नाम है प्रिंस जिग्मे नामग्याल वांगचुक। ये भी जो है और पहले जो है डिजिटल नागरिक बने हैं। अगला क्वेश्चन है, माहवारी अवकाश की अनुमति देने वाला कानून पारित करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बन गया है? तो यह स्पेन। यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और निजी कंपनियों द्वारा भारत के पहले हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया गया, इसे तमिलनाडु के चेंगलपट्टू से प्रक्षेपित किया गया है। दूसरा है, इसका नाम doctor A P J Abdul Kalam satellite launch vehicle mission 2023 रखा गया था। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें आपसे पूछा गया कि जो निजी कंपनी के द्वारा भारत के पहले हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट के संदर्भ में, तो इसे तमिलनाडु के चेंगलपट्टू से ही प्रक्षेपित किया गया, सही है। दूसरा भी यहाँ पे सही है कि इसका नाम doctor A P J Abdul Kalam satellite launch vehicle mission 2023 रखा गया, दोनों सही है। तो सी ऑप्शन यहाँ सही होगा, एक और दो दोनों। पूर्वोत्तर भारत का पहला संपीड़ित बायोगैस संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो यह असम में स्थापित किया जाएगा। यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये पूर्वोत्तर भारत का पहला संपीड़ित बायोगैस संयंत्र होगा जिसकी स्थापना असम में की जाएगी। और किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में फंसे हुए अंतरिक्ष यात्रियों को वापस लाने के लिए सोयूज अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है रूस के द्वारा। यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सरकार ने पहली बार संत सेवालाल महाराज की दो सौ चौरासवीं जयंती मनाई गई। संत सेवालाल महाराज किस समुदाय के आध्यात्मिक नेता थे? तो यह बंजारा समुदाय के आध्यात्मिक नेता थे। यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और भारत के किस टेक स्टार्टअप ने एरो इंडिया 2023 शो में सौर ऊर्जा से चलने वाले ड्रोन सूरज का प्रदर्शन किया है?
तो यह किया गया गरुड़ एरोस्पेस के द्वारा। यहाँ पे ये ऑप्शन सही हो जाएगा। और जो सौर ऊर्जा से चलने वाला ड्रोन है जिसका नाम रखा गया है सूरज, तो यह जो है भारत के जो कि टेक स्टार्टअप कंपनी है गरुड़ एरोस्पेस, इसने एरो इंडिया 2023 शो में इसका प्रदर्शन किया है। और भारतीय वित्तीय प्रौद्योगिकी कंपनी ने देश का पहला chat G P chat GPT chatbot launch किया है, जिसे लेक्सी कहा गया है। तो ये चैटबॉट है वेलोसिटी, यहाँ पे ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और हाल ही में हुए नियुक्तियों में कौन सुमेलित है? पहला दिया गया नील मोहन, इनको यूट्यूब का नया सीईओ बनाया गया। बिल्कुल सही है, नील मोहन कि भारतीय मूल के हैं, इनको यूट्यूब का नया सीईओ बनाया गया है। यस अब्दुल नज़ीर, ये आंध्र प्रदेश के राज्यपाल, इनको नियुक्त किया गया है। ये सुप्रीम कोर्ट के जो पूर्व जस्टिस भी रह चुके हैं, ये भी सही है। वी वी आर सुब्रमण्यम ये नीति आयोग के सीईओ बनाए गए हैं, ये भी आपका बिल्कुल सही है। तो तीनों ही सुमेलित है, डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी। नीति आयोग से प्रश्न जो है जरूर आपको देखने को मिलेगा यूपीपीसीएस में। तो अभी हाल ही में सीईओ की नियुक्ति हुई है, इनका नाम है वी ई आर सुब्रमण्यम। और जो है उपाध्यक्ष की भी नियुक्ति हुई है नीति आयोग की, इनका नाम है डॉक्टर के सुमन। तो इनको जो है याद रखिएगा, ये नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। और जो सीईओ बनाए गए हैं वी वी आर सुब्रमण्यम बनाए गए हैं। किस राज्य में भारत उज्बेकिस्तान द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास डस्टलिक 2023 का आयोजन किया गया है? तो यह उत्तराखंड में किया गया है। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और यह जो अभ्यास है सैन्य अभ्यास, ये भारत और उज्बेकिस्तान के बीच आयोजित किया जाता है डस्टलिक। और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे तेज 25,000 रन बनाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये हैं विराट कोहली। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश के साथ हवाई सेवा समझौते पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी दी है गुयाना ने। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। गुयाना के केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा हवाई सेवा समझौते पर जो है हस्ताक्षर को मंजूरी दी गई। यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राज्य अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात की एक संयुक्त वैश्विक पहल the agriculture innovation mission for climate में शामिल हुआ है?
तो ये है भारत, यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिका का पहला शहर कौन सा बन गया है? तो ये है सिएटल, अमेरिका का सिएटल प्रांत जो है ये जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला ये अमेरिका यानी कि यूएसए का पहला शहर बन गया है। प्रख्यात नृत्यांगना कनक रेले का हाल ही में निधन हो गया, वह किस शास्त्रीय नृत्य के लिए प्रसिद्ध थीं? तो उनका संबंध था मोहिनी अट्टम से। ये आपका कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तो ये केरल का है। और कथकली भी आपका केरल का है। कथक जो है ये आपका उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। और भरतनाट्यम जो है ये तमिलनाडु का है। तो इनका संबंध कनक रेले का मोहिनी अट्टम से था, जिनका अभी हाल ही में जो है देहांत हो गया है। भारत के जी ट्वेंटी अध्यक्षता के अंतर्गत जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों की पहली बैठक 24 से 25 फरवरी 2023 को कहां पर आयोजित की गई है? तो यह कर्नाटक के बेंगलुरु में आयोजित हुआ है। यहाँ पे सी विकल्प सही हो जाएगा। वेदांता फॉक्सकॉन जॉइंट वेंचर द्वारा भारत की पहली सेमीकंडक्टर सुविधा किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो यह गुजरात में स्थापित किया जाएगा। यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। एक्स डी आई की gross domestic climate risk report के अनुसार भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के सबसे अधिक जलवायु संवेदनशील क्षेत्र होने की उम्मीद है? तो बिहार की ये रिपोर्ट है एक्स डी आई की gross domestic climate risk report, जिसके अनुसार बिहार प्रदेश के सबसे अधिक जलवायु ये संवेदनशील क्षेत्र होने की काफ़ी उम्मीदें हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों को निर्देश दिया है कि वे पहली कक्षा यानी कि ग्रेड वन में दाखिले की न्यूनतम उम्र कितनी वर्ष करें। तो जो न्यूनतम उम्र है वो रखा जाएगा छः वर्ष। यहाँ पे ये ऑप्शन सही हो जाए। ग्रेड वन के लिए जो न्यूनतम उम्र रखा गया है केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के द्वारा तो छः वर्ष रखा गया है। और निजी कंपनियों द्वारा भारत के पहले हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया गया, इसका नाम doctor A P J Abdul Kalam satellite launch vehicle mission 2023 रखा गया था और इसे तमिलनाडु के चेंगलपट्टू से प्रक्षेपित किया गया था। तो ये सेम जो रिपीटेड क्वेश्चन है ये आपका पूछा भी गया ऊपर, तो यहाँ पे दोनों विकल्प सही होगा, एक और दो दोनों। आगे बढ़ते हैं। अब क्षेत्रीय भाषा में फैसलों का अनुवाद उपलब्ध कराने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय कौन बन गया है? तो क्षेत्रीय भाषा में जो फैसला है उसे उपलब्ध करवाने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय केरल उच्च न्यायालय बन गया है। यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। और फरवरी 2023 में Twelve U two business forum का पहला सम्मेलन कहाँ पे किया गया है? तो यह अबू धाबी में किया गया है। ये ऑप्शन यहाँ सही है। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने ढाका में किसे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार 2023 प्रदान किया है? तो यह पुरस्कार दिया गया है महेंद्र कुमार मिश्रा को। ये ऑप्शन सही है यहाँ। दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया गया best film the Kashmir file को, बिल्कुल सही है। दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जो दिया गया है इस बार, तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया द कश्मीर फाइल को। Film of the year R R R को चुना गया है, ये भी सही है। बेस्ट एक्ट्रेस आलिया भट्ट को चुना गया है और बेस्ट एक्टर रणबीर कपूर को। तो चारों ही यहाँ पे सही है। आपसे सही पूछा गया तो डी ऑप्शन सही होगा, एक दो तीन चारों ही सही है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री तो वो हैं नितिन गडकरी। इन्होंने विश्व के सबसे बड़े एवं अनोखे दिव्यांग पार्क, जिसका नाम है अनुभूति समावेशी पार्क, की आधारशिला कहाँ पर रखी है? तो यह आधारशिला रखा गया है नागपुर में। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। फरवरी 2023 में आयोजित रणजी ट्रॉफी का खिताब किस टीम ने जीता है? तो रणजी इस बार का जीता है सौराष्ट्र ने। यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और शिवाजी महाराज के जीवन पर आधारित शिव सृष्टि थीम पार्क के पहले चरण का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये भी आपका पुणे में किया गया है। ये ऑप्शन सॉरी डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, पुणे महाराष्ट्र में इसका उद्घाटन किया गया है। भारत नॉर्वे एकीकृत महासागर पहल के तहत एक समझौते के हिस्से के रूप में देश का पहला समुद्री स्थानिक योजना, जिसे ई एम एस पी भी बोला जाता है, इसका ढांचा कहाँ पे लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है पुडुचेरी में। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और भूजल स्तर को ऊपर उठाने और वर्षा जल का अधिकतम उपयोग करने के उद्देश्य से हाल ही में किस राज्य द्वारा सुजलाम सुफलाम जल अभियान के छठे चरण का शुभारंभ किया गया? तो ये किया गया है गुजरात में। ये ऑप्शन बिल्कुल सही होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किन दो सीनेटरों ने संयुक्त राज्य अमेरिका की सीनेट में एक प्रस्ताव पेश किया जिसमें अरुणाचल प्रदेश को भारत का अभिन्न अंग बताया गया है? तो यह जेफ मार्कले और बिल हैगर्टी ने। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये दो सीनेटर हैं अमेरिका के जिन्होंने एक प्रस्ताव पेश किया जिसमें अरुणाचल प्रदेश, जो कि भारत का राज्य है, इसको भारत का अभिन्न अंग बताया गया है। और जो रेखा डिवाइड करती है, आपको पता होगा, भारत और चीन के बीच, तो वो है मैक मोहन रेखा। तो या तो मैक मोहन रेखा पूछ लिया जाएगा या फिर आपका ये रिपोर्ट पूछ लिया जाएगा किस देश के द्वारा ये प्रस्ताव पेश किया गया, किस देश में पेश किया गया है, तो यूएसए में पेश किया गया है यह, और जिसे अरुणाचल प्रदेश को भारत का अभिन्न अंग माना गया है। नाम उनका दे दिया गया जो सीनेटर अमेरिका में प्रस्ताव पेश किए हैं, जेफ मार्कले और बिल हैगर्टी ने। अगला क्वेश्चन है, फरवरी 2023 में सेना में कृत्रिम बुद्धिमत्ता के उत्तरदायी उपयोग पर विश्व का पहला अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये नीदरलैंड के हेग में किया गया है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। भारत का पहला ठोस अपशिष्ट से हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? तो यह पुणे में स्थापित किया जाएगा। यहाँ पे सी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सभी मौसमों में कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए कहाँ पे सिंकुला टनल के निर्माण को मंजूरी दी है? तो सिंकुला टनल पूछा जा सकता है, तो ये बनाया जाएगा लद्दाख में। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और यह आपका सभी मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए इसका निर्माण किया जाएगा। उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र गोरखपुर शहर में किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो गोरखपुर शहर आपका उत्तर प्रदेश में है। ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि क्षेत्र में बाफ्टा पुरस्कारों में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो यह है All Quiet on the Western Front, इसको सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है और ये क्षेत्र में बाफ्टा पुरस्कारों में दिया गया है। बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। और अंतिम प्रश्न है कि दुनिया के पहले three D printed rocket Terran first को किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है रिलेटिविटी स्पेस के द्वारा। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। तो दोस्तों ये था आपका Current affairs top 50 संभावित प्रश्न जो UPPCS exam 14 मई 2023 को आयोजित होना है, उसके लिए काफ़ी ये महत्वपूर्ण है। तो वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और यदि आप पिछला वीडियो नहीं देखे हैं Current Affairs और यूपी स्पेशल साथ में जीएस का, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, सभी वीडियो आपको वहाँ से मिल जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।